Start with the name of Allah who is most mercy and most magnificent. So आज हम थोड़ा जनरली अपने environment और सोशल डेवलपमेंट के बारे में बात कर देते हैं। सो, अगर हम environment और सोशल डेवलपमेंट की बात करें तो ये जो वर्ड है अब day by day within the days ये डायरेक्टली Modernization पे डिपेंड होती जा रही है। Okay so these people are ये जो हमारी अभी रहने वाली पॉपुलेशन है इस वर्ल्ड में वो डिपेंडेंट होती जा रही है। वो अपना काम किसी और पे करते जा रही है, जैसे कि कोई और आके उनका काम करेगा, कोई और आके उनकी एक्टिविटीज़ करेगा, वो किसी भी काम में मुलव्विस नहीं होना चाहता। सच लाइक वाइज ओके जैसे कि हमारे स्टूडेंट्स मेनली मेनली हमारे स्टूडेंट्स फॉर एग्जांपल जैसे हम मेरी अभी स्टूडेंट्स लाइफ है तो मैं स्टूडेंट लाइफ का एग्जांपल दूंगा एक कि अभी जो students mainly dependent mainly dependent on Google, ChatGPT, artificial intelligence के टूल्स जो हैं उनके साथ मिल चुके हैं। वो सारे रन कराते हैं अपने किसी भी काम को कराने के लिए रिलेटेड टू द एजुकेशन और educational courses. Okay so next point पे आते हैं जिन पॉइंट को डिस्कस करना चाहते हैं हम कि आ, लोगों के पास टाइम कहते हैं कि नहीं है। हर कोई बंदा कहता है कि भाई मैं बिज़ी हूँ, मैं बिज़ी हूँ, मैं बिज़ी हूँ। वो कहाँ बिज़ी है? ऐसी कौन सी मसरूफियात आ गई है उसकी लाइफ में कि वो अपने आप को बिज़ी रख रहा है। सो इट्स ट्रू कि लोग बिज़ी हैं बहुत, लोगों की रिक्वायरमेंट्स बढ़ चुकी हैं। सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो लोगों के पास होती है कि भाई वो अच्छा पहने, अच्छा खाए, अच्छा पिए और स्टैंडर्ड के मुताबिक अपनी लाइफ स्पेंड करे। It's a main need for everyone. Okay so हमारे जो सोसाइटी में तीन क्लासेस की लाइफ स्पेंड होती है। First of all the lower class, second of all the middle class, and third of all the elite class, upper class, such likewise we see again. So इन तीनों क्लासेस, इन टाइप ऑफ लाइफ की जो स्टैंडर्ड है वो डिफरेंट है। ओके, लोअर क्लास के पास कुछ भी नहीं है तो ही डोंट थिंक एनीथिंग या extra, he don't do anything extra. Such likewise वो कहे कि भाई आज चलो बाहर चलते हैं, खाना खाते हैं, होटलिंग करते हैं, X Y Z. He can't afford and he can't say that one. Okay so आते हैं मिडिल क्लास की लाइफ के ऊपर। सो मिडिल क्लास का जो बैकग्राउंड है वो सच लाइक वाइज कहता है कि भाई मैं आउटिंग करूँ, मैं वन मंथ में एक बार तो मुझे आउटिंग आउटिंग करनी चाहिए ताकि मेरी जो फैमिली रिलेशन है वो फैमिली बॉन्डिंग है वो अच्छी रहे। तो मिडिल क्लास वाला ये सोचेगा लाजिम। ओके सो देन आते हैं हम अपर क्लास या एलिट क्लास के ऊपर। So there is no issue so there is not a big bonding between the families. Majority of uh, elite class haven't any uh, strong bonding. So उनके पास स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग नहीं होती है। जो अपर क्लास के लोग होते हैं जो अपर क्लास की लाइफ स्टैंडर्ड अचीव करते हैं उनके पास फैमिली रिलेशन इतना बॉन्डिंग नहीं होती जितनी मिडिल क्लास वाले के पास होती है जितनी लोअर क्लास वाले के पास होती है। ओके तो जो एलीट क्लास के लोग होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी लाइफ को सर्वाइव करते हैं। वो ऐसी लाइफ स्पेंड नहीं करते जैसे एक हमारा सच लाइफ वाइज लोअर क्लास है मिडिल क्लास करता है। तो सबसे ज़्यादा एक आ, मैं अथेंटिक पॉइंट आपको बताने जा रहा हूँ कि भाई जो लोअर क्लास है उसके पास कुछ नहीं है। सो, वो एक्स्ट्रा करने की नहीं सोचता ओके सो जो अपर क्लास है उसके पास हाई है हर चीज़ है तो वो करे या नहीं करे so he hasn't any effect so आते हैं मिडिल क्लास जो कि बीच वाली लाइफ होती है जो कि मिडिल वाली लाइफ होती है जिनके पास आ, आ, जो मंथ में पंद्रह दिन पैसे होते हैं तो पंद्रह दिन के बाद ख़त्म हो जाते हैं। इट्स लाइफ टू स्पेंड इनको गुजारनी पड़ती है लाइफ इनको डिफ़िकल्टीज आती हैं लाइफ स्पेंड करने में। ओके जो कि कभी इम्बैलेंस होते रहते हैं। कभी लोअर में चले गए कभी अपर में चले गए कभी लोअर में चले गए कभी अपर में चले गए कभी जॉब लेस हो गए तो बिल्कुल लोअर में चले गए। कभी हाई क्लास की जॉब लग गई तो फिर अच्छी लाइफ स्पेंड होने लगी। So this is a life in our society and there are the people in this world they have this spend such likewise so हमें uh, अपनी जो Modernization की वर्ड को और आगे लेके जाना है। और आगे यानी कि जो अभी जो ईयर्स चेंज होते जा रहे हैं तो हमारी डिमांड्स बढ़ती जा रही हैं। कोविड के बाद देखो ये जो वर्ल्ड है ये जो सेंचुरी है बिल्कुल चेंज हो गई है। बिल्कुल चेंज हो गई ओवरऑल ओवरऑल कोविड से पहले दुनिया और थी कोविड के बाद दुनिया और है। सो, देखते हैं कब तक चलता रहता है ये सब कुछ। अल्लाह बेहतर करेगा। बाकी इंशाअल्लाह जो ज़्यादा से ज़्यादा ये टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट हो रही है सो आप उसके साथ कंसर्न रहें और उसके साथ अपने आप को ढाल दें, यानी कि वो जो चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं या टेक्नोलॉजी जैसे जैसे चेंज होती जा रही है, हम अपनी डिमांड्स को चेंज करते जाएं ताकि हम उन तक रीच कर सकें ईज़िली। अगर हम उन तक रीच नहीं कर सकेंगे तो हमारा कंट्री डेवलप नहीं होगा। सच लाइक ये हमारी मेरी बेस्ट सजेशन है। जैसे जैसे ये वर्ल्ड तरक्की करे या डेवलपमेंट की तरफ गामज़न हो तो आपको अपने मुल्क के बारे में, अपने बारे में लाज़िम सोचना है ताकि आप लोगों की डेवलपमेंट हो। पाकिस्तान या कोई भी मुल्क हो, वो मुल्क जब तक वर्ल्ड टेक्नोलॉजी रन कर रही है या तेज़ी से दौड़ रही है, अगर तुम लोग उनके पीछे नहीं भागोगे तो तुम पीछे रह जाओगे बहुत ज़्यादा। सो डेवलपमेंट की तरफ जाना है, सो आपको उनकी तरह होना पड़ेगा। उनकी उनको फॉलो तो करो, उन जैसे बनो नहीं बुरे, उनको फॉलो करो। वो जो टूल्स यूज़ करवा रहे हैं या टेक्नोलॉजी में जितनी तरक्की कर रहे हैं उन तक जाओ, वो कैसे काम कर रहे हैं। सो अगर काम करोगे तो आपके लिए फ़ायदा है, अगर नहीं करोगे so it's really harmful for you. So आपका मुल्क तरक्की नहीं करेगा। अगर आप चाहते हो कि आपका मुल्क, आप आपकी ज़िंदगी में हाई स्टैंडर्ड लाइफ हो, सो आप जैसे जैसे वर्ल्ड चेंज होती जा रही है आपको ऐसे ही ऐसे ही खुद को चेंज करना है। So thank you so much again, and it's my new channel. To subscribe my this new channel, like, comment and share this video with your friends, and we will meet in the next video again. Allah Hafiz.